मेरे व्हाट्सएप के नंबर पर सारा दिन दुख भरे संदेश आते रहते हैं, सुबह से लेकर और देर रात तक। कई कई बार तो लोग दो दो तीन तीन बजे दुख भरे संदेश भेजते हैं। जब से रामचरितमानस, विनय पत्रिका, ध्यान विधि इत्यादि सीरीज शुरू हुई हैं, उसके बाद से भक्तों की भीड़ बढ़ गई है अपने दुखों को मेरे साथ साझा करने की। सभी दुख साझा करते हैं मेरे साथ, सुख कोई नहीं करता, सब दुख। और इतने सारे दुखों को पढ़ पढ़ कर पढ़ पढ़ कर मैं हनुमान जी से कहता हूँ कि मैं तो कुछ भी नहीं, मेरी तो खबर दो चार लोगों को है, आपकी खबर तो सारे संसार को है, सारे ब्रह्मांड को है। तब आप तक हनुमान जी कितने दुख आते होंगे, क्योंकि जो भी आपकी शरण में आ रहा है आपको दुख सुनाने ही आ रहा है। किसी की लॉटरी लग गई वो आपके पास थोड़ी ना जाएगा, आपके पास तो वह आएगा जिसकी धन संपत्ति छिन गई है, मिल गई है, वह नहीं आएगा। तो अब जो मेरे पास इतने दुख भरे संदेश आते हैं, उनको पढ़ पढ़ कर सुन सुनकर मैं ये सोचता हूँ कि वे लोग कैसे हैं जो दूसरों को दुख देते हैं इतना। और दूसरों को दुख देने वाले तो फिर भी समझ में आते हैं, वे लोग कैसे हैं जो अपनों को ही दुख देते हैं। एक महिला का मेरे पास वॉइस मैसेज आया और उसने विनती की है हाथ जोड़कर कि मैं उसका नाम ना बताऊं। मैं तो ना उसका नाम बताऊंगा ना उसका स्वर लूंगा, क्योंकि प्रश्न ही ऐसा है। प्रश्न है कि मेरे पति juari हैं, उन्हें जुए की लत है, जितना कुछ घर का पैसा सब जुए में हार चुके हैं, घर में खाने को भी नहीं था, फिर मुझे नौकरी करनी पड़ी। और अब हालत यह है कि मेरी नौकरी की जो सैलरी आती है, जो वेतन आता है, उस वेतन में से भी वो मुझसे पैसा छीन कर ले जाते हैं जुआ खेलने के लिए। बस इतना पैसा ही घर में बचता है कि जिससे घर की दाल रोटी बनती रहे, भूखों ना मरे।
जब वे पैसा जुए में जीत कर आ जाते हैं तब उसे उड़ा देते हैं। उड़ा के पैसे फिर खाली के खाली और फिर मेरे से मांगते हैं। मैं ना दूं पैसा तो घर में क्लेश करते हैं, लड़ाई झगड़ा करते हैं, मार पिटाई करते हैं। अब मैं क्या करूं? मैं मजबूर होकर उनको पैसा दे देती हूँ और बता देती हूँ कि इतना पैसा तो घर के लिए रखूँगी, नहीं तो रोटी कैसे खाएंगे हम। तो अब आप मुझे यह बताइए, प्रश्न जो है अब ये, उसने एक बार भी अपने प्रश्न में उस महिला ने यह नहीं कहा कि ऐसे पति के साथ बंध के तो मैंने अपना जीवन नरक बना लिया, मैं किसी कैसे मैं अभागी हूँ कि ऐसे पति के साथ मैं ब्याही गई। उसने एक भी शब्द अपने पति की निंदा या भर्त्सना में नहीं कहा। कहा तो क्या कहा, प्रश्न पूछा तो क्या पूछा? प्रश्न पूछा कि ये जो मैं अपने पति को जुआ खेलने के लिए विवश होकर पैसा दे देती हूँ, क्या इसका कर्म बंधन का दोष मुझे लगेगा? क्या मैं पाप की भागीदार होऊंगी इसमें कि मैं अपने पति को जुआ खेलने के लिए पैसा देती हूँ? यह है उसका प्रश्न। वहां तो मैंने उसे उत्तर नहीं दिया। मैंने कहा मन के सवाल में मैं तुम्हारा प्रश्न उठाऊंगा, वहां उत्तर दूंगा, क्योंकि ये तुम्हारा ही प्रश्न नहीं है। ऐसे न जाने कितने मातृशक्ति के प्रश्न जुड़े हैं जो अपने पतियों से, बच्चों से परेशान हैं। परेशान छोटा शब्द है, बहुत व्यथित हैं, अंतरात्मा तक से दुखी हैं। अब आप सोचिए, इस पति की आत्मा के विषय में सोचिए कि इतने लंबे जन्मों के साथ कितने ये दोष लेकर आई है, यानी कितनी कलुषित आत्मा होकर फिर इस मनुष्य की देह में आ गई, क्योंकि कोई पुण्य रहा होगा, कोई एक पुण्य है, और उस एक पुण्य के प्रताप से इसे ये मनुष्य की देह मिल गई। लेकिन बाप, बाकी जो सारे के सारे पाप रहे, वो पाप कर्म सारे झुंड के झुंड बनाकर आ गए, और उन झुंडों ने इससे क्या कहा कि सुन, ना कोई तेरी पत्नी है, ना तेरी माँ है, ना तेरे बच्चे हैं, कोई नहीं है ये तेरे लिए, तो सिर्फ अपने लिए जी। और ये अपने लिए भी कहाँ जी रहा है? ये राक्षस संस्कृति होती है कि जिसमें दूसरे की भावनाओं का सम्मान ना करना, दूसरे के सुख दुख का ना देखना, और यहाँ तो कोई दूसरा है ही नहीं। अर्थात कैसा होगा वह व्यक्ति जिसे ना अपने बच्चों से प्यार, ना अपनी पत्नी से प्यार, ना अपनी माँ से प्यार, अर्थात कि जिसे अपने परिवार से ही प्रेम नहीं। पशुओं को भी अपने परिवार से प्रेम होता है और पशुओं को तो बहुत होता है, बहुत अधिक होता है। तो क्या ये पशुओं से भी गिरे हो गए? हाँ, निश्चित रूप से, निश्चित रूप से ऐसे लोग पशुओं से भी अधिक गिरे हुए हैं। और तुम यह सोच रही हो बार बार इस आत्मग्लानि से, अपराध बोध से पीड़ित हो कि तुम्हें इसका कर्म दोष लगेगा, बिल्कुल भी नहीं लगेगा, बल्कि पुण्य ही मिलेगा। कर्म दोष इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि तुम विवश होकर कर रही हो। कोई प्रसन्नता पूर्वक तुम पति को धन नहीं देती हो कि जाओ जुआ खेलो, भाग्य आजमाओ, हो सकता है हमारे भाग्य में बहुत धन आ जाए। तो तुम लोभ के वशीभूत होकर पति को धन थोड़ी ना दे रही हो, मजबूरी है तुम्हारी। जैसे ही तुम्हारा ये संदेश मैंने सुना तो मेरा ही मन बहुत पीड़ा से भर भर गया। मैं तुम्हारी मनस्थिति को समझ रहा हूं कि तुम पर क्या बीतती होगी, कि अच्छा भला तुम्हारा वह पति जो घर को स्वर्ग बना सकता है और उसने पूरे घर को नरक बनाकर रख दिया। और ऐसे पति ये जान लें, ऐसे लोग ये जान लें कि बस अब उनको मनुष्य का जन्म मिल चुका, उनके जो संचित पुण्य थे वे समाप्त, और इसके बाद उनको जिन जिन योनियों में जन्म मिलेगा, जो कष्ट मिलेगा, जो पीड़ाएं मिलेंगी, उसे नरक कहते हैं, उसे नरक कहते हैं। ऐसे लोग अपने लिए स्वयं नरक का सृजन करते हैं, खुद सजा रहे हैं अपने लिए नरक का द्वार। हैरानी होती है देखकर कि कोई अपने लिए ही नरक के द्वार में प्रवेश करने के लिए आयोजन करता है, लेकिन कर रहे हैं और भीड़ है करने वालों की, भीड़। ये नहीं कोई एक दो व्यक्ति हैं, भिन्न भिन्न प्रकार से, अनेक अनेक आयामों से, अनेक अनेक विधियों से स्वयं को नरक में गिराने की तैयारियां चल रही है और धूमधाम से चल रही है। अब कोई पूछे इस व्यक्ति से, इस जैसे व्यक्ति से कि तुम जो जुआ खेल रहे हो, उस जुए को खेलकर तुम्हें कौन सी उपलब्धि मिली? उधर तुम्हारी पत्नी रो रही है, बच्चे रो रहे हैं।
अभाव से ग्रस्त हैं, एक एक चीज़ को तरस रहे हैं, और तुम तुम क्या कर रहे हो? ऐसे मनुष्यों के भीतर पिशाच की आत्मा होती है, ये समझ लेना। पिशाच कौन होता है? जो खून पीता है। अनेक अनेक प्रकार हैं, भूत, प्रेत, पिशाच। पिशाच भी होते हैं जो खून पीते हैं। तो अब इस तरह के लोग क्या कर रहे हैं? अपने परिवार का, समाज का, देश का, सबका खून ही तो पी रहे हैं। अन्यथा अपने घर को सजाते, अपने परिवार को संवारते, उसमें खुशियां लाते, घर के अंदर ही स्वर्ग का सृजन करते, लेकिन नहीं। और इसके साथ साथ अपनी पत्नी को भी अपराध बोध से भर दिया। वह भी सोच सोच कर परेशान है, दुखी है कि क्या वह इस पाप की दोषी होगी, लेकिन वह बिल्कुल दोषी नहीं होगी, उसका कोई दोष नहीं। जो भी कर्म हमें बाध्य होकर करने पड़ते हैं, विवश होकर, हम चाहते नहीं उनको करना, लेकिन ऊपरी दबाव कर्तव्यों के ऐसे होते हैं कि जिनके चलते हमें वे करने पड़ते हैं। अब इसके पास दो विकल्प हो सकते थे। दूसरा विकल्प इसने चुना नहीं। दूसरा विकल्प ये था कि पति को तलाक दे दिया जाए कि मैं नहीं रह सकती ऐसे पति के साथ। लेकिन धार्मिक महिला है, धर्म भीरु है, परमात्मा में इतना गहरा विश्वास है कि यह मानकर चल रही है कि मुझे जो ये पति मिला है यही मुझे मिलना था और ये मेरा भाग्य है कि मुझे ये सब भोगना पड़ रहा है। निश्चित रूप से मैंने कुछ ऐसे पाप किए होंगे पूर्व जन्मों में कि मुझे ऐसा पति मिला। पति को दोष नहीं दे रही, अपने को दोष कि मेरे ही कुछ ऐसे पाप रहे होंगे। अब सारी बात मैं सिर्फ उन पतियों पर केंद्रित कर रहा हूं। इस मातृशक्ति को जो समझाना था वो तो मैंने समझा दिया कि ये पाप मुक्त है, निर्दोष है। लेकिन ऐसे पति संभल जाएं, अभी भी संभल जाएं, क्योंकि जो लिख दिया है इन्होंने अपने नरक के ब्लैक बोर्ड पर, उसे मिटाया जा सकता है, सुधारा जा सकता है, संवारा जा सकता है। यदि उन्हें अपने इस जीव को, उनकी जो जीवात्मा है, उसे अनंत अनंत जन्मों तक नरकों की योनियों में नहीं भटकाना, तो अभी संभलना होगा।
जुआ इत्यादि व्यसनों से तत्काल मुख मोड़ना होगा, तत्काल संकल्प पूर्वक। और ये तब मुड़ सकता है जब परिवार से प्रेम लगाया जाए। अपने परिवार से प्रेम करना सीखो, देश से प्रेम करना सीखो, समाज से प्रेम करना सीखो, मानवता से प्रेम करना सीखो। ये क्या हुआ कि अपने ही शत्रु बन बैठे। और परिवार के लोग इतने प्यारे होते हैं कि इन जैसे लोगों पर उनको बहुत दया आती है, उनका साथ देते हैं, इस उम्मीद में साथ देते हैं कि शायद कल को ये सुधर जाएं, शायद कल सुधर जाएं। और कईयों का तो ये शायद कभी भी नहीं आता, लेकिन फिर भी वे थकते हारते नहीं हैं। अंत तक, अंत तक ऐसे दुरात्माओं का साथ देते हैं जो कि घर में बंधु बांधवों के रूप में जन्म ले चुके हैं, साथ आ चुके हैं, परिवार के सदस्य बन चुके हैं, उन दुरात्माओं का साथ देते हैं। ये कितना बड़ा महान गुण है हमारे भारतीय परिवार का। और ऐसे में इन लोगों को जिन पर दुरात्माएं ऐसी छाई हुई हैं, उनको संतों का संग करना चाहिए, धर्म का संग करना चाहिए, सत्संग करना चाहिए, अपने परिवार से प्रेम करना चाहिए। और अपने लिए जो इन्होंने आज तक चारों तरफ अपने एक नरक जन्माया है, उसे समाप्त करना चाहिए। यही साधना है। यदि वे इस साधना को करेंगे तो निश्चित रूप से वे देवता बनकर निकलेंगे। अभी राक्षस हैं, पिशाच हैं, लेकिन फिर इसी पिशाच में से, इसी राक्षस में से देवता प्रकट होगा, रूपांतरण होगा, ट्रांसफॉर्मेशन होगा। आप इस ट्रांसफॉर्मेशन की, इस रूपांतरण की यात्रा पर निकलिए। बड़ी आनंदित यात्रा है ये, बहुत आनंदित। जब आप अपने परिवार की केयर करते हैं, देखभाल करते हैं, उससे प्रेम करते हैं, तब भीतर जो फूल खिलता है ना, उसका आनंद ही अलग है। आप देखिए, आपका परिवार आपकी कितनी देखभाल कर रहा है कि आप जुए में पैसा हार जाते हैं, फिर भी वह पैसा जो रोटी खाने के लिए रखा है वो आपको जुआ खेलने के लिए दिया जा रहा है। प्रेम है ना परिवार का आपसे कितना, और आप क्या लौटा रहे हैं? अपमान, घृणा, यही सब ना, कष्ट, दुख, पीड़ाएं क्या दे रहे हैं और ले क्या रहे हैं उनसे प्रेम। आप जुआ खेल कर आते हैं, घर में पत्नी को गालियां देते हैं और पत्नी थाल सजाकर आपके लिए भोजन रखे हुए है। शर्म नहीं आती वो भोजन करते हुए?
और भोजन करते करते भी पत्नी को गालियां दे रहे हैं। ऐसे ऐसे तो पापी ना बनिए ना, ऐसे पापी मत बनिए, पुण्यात्मा बनिए। ये पाप सबसे घृणित पाप है कि जो आपकी सेवा करे, आपका ध्यान रखे, आप उसके प्रति ऐसा तिरस्कृत भाव रखें, ऐसा घृणित भाव रखें। नहीं, देवत्व की ओर बढ़िए, राक्षसत्व को छोड़िए। आपके भीतर जो ये राक्षस आ गया है, जो आपसे कुकृत्य करवा रहा है, इस राक्षस को राम का नाम लेकर मार डालिए। क्योंकि जब राम हृदय के भीतर आएंगे ना, वहां कोई राक्षस आ ही नहीं सकता। राम वनों में चौदह वर्ष रहे और एक विशेषता थी कि जहां राम चले जाते थे, ठहरते थे, वहां से राक्षस भाग जाते थे। उस प्रत्येक स्थान से जहां जहां चरण पड़े राम के, वहां से राक्षस एकदम भाग लिए। उनके गिरोह के गिरोह राक्षस जहां टोलियां बनाकर रहते थे, सब भाग लेते थे, सिर्फ ये सुनते ही कि राम यहां पर आ गए हैं। तो अपने हृदय में पुकारिए राम को आने के लिए। तुलसीदास जी तो बार बार कहते हैं ना, मांगत तुलसीदास कर जोरे, बसही राम सिय मानस मोरे। तो आप भी राम जी को बुलाइए, हनुमान जी को बुलाइए, और ये आपके मन मंदिर में आ गए, तब सब सुंदर हो जाएगा, दिव्य हो जाएगा, प्रकाश ही प्रकाश हो जाएगा। कर कर देखिए। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। हनुमान जी सारे आपके इन भूत पिशाचों को सबको निकाल देंगे जो आपके भीतर है। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। निरंतर हनुमान जी का नाम जपिए और कहिए, हनुमान जी जो मेरे भीतर ये जुआ खेलने वाले पिशाच हैं, राक्षस हैं, ये जो बुराइयों की ओर मुझे ले जाते हैं, आप इन सबको भगा दीजिए। बारंबार प्रार्थना कीजिए, देखिए हनुमान जी कैसे इनको एक ही हुंकार से भगा देंगे। उनकी हुंकार जब आपके हृदय में गूंजेगी ये कुछ नहीं ठहरने वाले, ये ये हवाई हवाई हवा वाले हैं राक्षस, जिन्होंने आपके ऊपर, लोग कहते हैं ना कि इस पर ऊपरी हवा आ गई है, तो ऐसे juari पतियों पर, अत्याचारी पतियों पर ये ऊपरी हवा आ जाती है और हनुमान जी की एक हुंकार इन ऊपरी हवाओं को उड़ा देती है। तो फिर जानते हैं आप कि को नहीं जानत है जग में कपि संकट मोचन नाम तिहारो।